नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी चैनल इलेक्ट्रीशियन एजूकिशन में दोस्तों इस वीडियो में 100 questions GKGS के दिये गए हैं जो बहुत ही महत्पों है दोस्तों इसका reason यह है कि यह question किसी book या internet की वियो साइट से नहीं है यह question आपके previous year के examों में पूछे गए हैं तो दोस्तों start करते हैं वीडियो पहला प्रश्न है भारत सरकार ने रोहित सर्मा को अर्जुन पूरसकार किस वर्स में प्रदान किया था जिसका right answer है 2015 अगला question है किस वर्स में 74 शम्मिधान शन्शोधन समलित किया गया जिसका right answer है उन्नेइस सौ बानबे अगला question है आध्यात्मिक राजधानी के तौर पर प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने किस जगर को विकास का एलान किया है जिसका right answer है बोध गया अगला question है भारतिय संसत में house of commons को किस नाम से जाना जाता है जिसका right answer है लोकसभा की नाम से अगला question है निम्नलखित में से कौन से देश ने रियो उलम्पिक में महिला फुटबाल इस परधा में स्टोन पतक जीता जिसका right answer है जर्मनी अगला question है किस वर्स में सरकारिया कमीशन रिपोर्ट प्रकासित किया गया जिसका right answer है उन्नेश सो अठासी अगला question है मार्डन मीरा की नाम से किसी जाना जाता है जिसका right answer है महा देवी वर्मा अगला question ज्यान प्रकास मंजली society या promotion knowledge नामक संगठन किस ने इस्थापित किया था जिसका right answer है दादा भाई नाराव जी अगला question है जुलाई 2015 में कौन से सहर में पहला वन स्टाप सेंटर फार वूमेन वन स्टाप सेंटर ओ एससी फार यूमेन सुरू किया गया जिसका right answer है राईपूर अगला question है जे एकसे क्या है जिसे अस्ट्रच एच नामक खगोल उपग्र एस्ट्रोनॉमी सेटलाइट तानेगा सीमा अंत्रिक्ष केंद्र तामेगा सीमा स्पेस सेंटर से छोड़ा गया था जिसका right answer है जापान एरो स्पेस एकस्प्लोरेशन एनर्जी अगला question है भारत के पहले ग्रिह मंत्री थे जिसका right answer है सरदार बल्ला भाई पटेल अगला question है रियो ओलम्पिक में 57 किलो की वर्ग में टाइकांडियो का स्वोण पता किसने जीता जिसका right answer है जेड जोन्स अगला question है भारत का कौन सा राज पहली पैंटिंग के लिए प्रसिद्ध है जिसका right answer है वारली पैंटिंग के लिए प्रसिद्ध राज महराष्ठ है अगला question है किस नेता को लोकप्रिय के रूप में भारतिय असांती का जनक भी कहा जाता है जिसका right answer है बाल गंगा धर तिलक अगला question है HTSC विद्धावतियों को मुफ्त सिच्छा परदान के लिए कौन से राज सरकार ने अन्वीश्या योजना शुरू की जिसका right answer है ओडिशा अगला question है निमलिखित में से कौन से सैमिधानिक शन्शोधन ने पंचायत राज प्रडाली को शाषन में शमलित किया जिसका right answer है तिहत तर्वा शमिधान शन्शोधन अगला question है गुरू, ब्रिहस्पति, जूपिटर के शमान और पांच ने ग्रहों की खोच कौन से देश के बैग्यानिकों ने की जिसका right answer है यू के इस्थित बैग्यानिकों ने अगला question है निमलिखित में से कौन से समयधानिक शन्शोधन ने नगर पालिका को शाषन प्रडाली में शमलित किया जिसका right answer है चवहत्तरवा शमिधान शन्शोधन अगला question है जिस रास्ते को श्वामी वीवेका नंदमार्ग के मादक नाम से जाना जाता है वह अमेरिका के कौन से सहर में इस्थित है जिसका right answer है अमेरिका के शहर शिकागो अगला question है भारतिय सोतंतता श्यंग्राम के दोरान किस नेता ने करो या मरो का ताकतवर नारा दिया जिसका right answer है महाद्मा गाधी अगला question है भारत के सम्मिधान में कितनी अनुसूची है जिसका right answer है भारत के सम्मिधान में 12 अनुसूचियां है अगला question है भारत सरकार द्वारा एक क्रित ग्रामेड विकास कारिक्रम के समिक्षा करने के लिए निम्मिल्खित में से कौन सी समीती को 1993 में नियूप्त किया गया था जिसका right answer है डी और मेहता समीती अगला question अर्जुन पुरसकार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला क्रिकेटर कौन थी जिसका right answer है सांता रंगास्वामी next question किस ग्रह की सत्थ पर अन्वेशन करने के लिए सोवित संग ने वेनेरा 3 को लांच किया था जिसका right answer है शुक्र ग्रह अगला question है सायना नहवाल ने 2016 में निम्लिखित में से कौन सा पुरसकार प्राप्त किया जिसका right answer है पद्म भूसर पुरसकार अगला question है सुक्ष मलगु और मध्यम उग्जमों को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार द्वारा निम्लिखित में से किसकी इस्थापना की गई जिसका right answer है सिडबी next question है किस पंचवर्सिय यूजना की दोरान भारत में गरीबी हटाओ गरीबी अनुमूलन का नारत दिया गया था जिसका right answer है दूसरा पंचवर्सिय यूजना next question है निम्लिखित में से किसके पास पंचवर्सिय यूजना के मसौदे को अनुमोधित करने का प्राधी करण है जिसका right answer है राष्टिय विकास परिसद अगला question है विश्व प्रसन्यता रिपोर्ट दे वर्ड हैपनेस रिपोर्ट 2016 में भारत को कौन सा इस्थान प्राप्त किया था जिसका right answer है एक सो आठाहरवा इस्थान next question है भारत की समिधान की कितने भाग है जिसका right answer है भारत की समिधान में 22 भाग है next question है भारत का कौन सा राज जिगन्य की अवसिष्ट से बिजली उत्पन्न करता है जिसका right answer है महाराष्ट अगला question है दुनिया में कौन से देश की सबसे घनी जन संख्या है जिसका right answer है मकाउं अगला question है किसे महांतम ग्रिक दुखांत नाटकार माना गया था जिसका right answer है अगला question है निम्लकित देशों में किसे विधान मंडल प्रकार की सरकार सुरू की थी जिसका right answer है इंग्लेंड अगला question है किस राजने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के लिए नए ब्रैंड अम्बैस्टर की रूप में रियो ओलम्पिक की काश्य पदकवी जीता शाक्षी मलई का चेन की अथ है जिसका right answer है हर्याडा अगला question है भारत के शम्मिधान के श्वतंतता शमांता और बंधुता के विचा निम्नल खित में से किस देश से प्रेरित है जिसका right answer है फ्रांस के सम्मिधान से अगला question है दुनिया का सबसे उचाई पर इस्थित राजधानी शहर कौन सा है जिसका right answer है लॉपेस अगला question है दुनिया में किस संग्रहाले को देखने सबसे जादे लोग जाते हैं जिसका right answer है लॉवर पैरिश अगला question है निम्नल खित में से किस समीती ने नाबाड की इस्थापना की सिफारिस की थी जिसका right answer है अशोक मेहता समीती next question है निम्नल खित में से किस देश से भारतिय सम्विधान के मूलभूर करतब्यों की विचार को लिया गया था जिसका right answer है शोविद संग्रहाले की नाबाड की समीती इस्ट कलाकार का आईफा पुरसकार किस ने जीता था जिसका right answer है रणवीर सिंग्ग next question है किस कि जनमदीन को राष्ट्य युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है जिसका right answer है श्वामी वीवी का नंद अगला question है सिक्छा का अधिकार अधिनियम किस साल लागू किया गया था जिसका right answer है 2009 में अगला question भारत में सबसे तेज रिल गाड़ी कौन सी है जिसका right answer है गतिमान एक्सप्रिश अगला question है किस सहर को बुनकरो का शहर कहा जाता है जिसका right answer है पानी पत अगला question है वेलर दीप जिसका नाम बदल कर 2015 में टाक्टर अब्दुल कलाम दीप कर दिया गया किस राज्य से संबंधित है जिसका right answer है ओड़ी शाराज अगला question है निम्न में से कौन सा मूल भूद अधिकार नहीं है जिसका right answer है संपत्ती का अधिकार अगला question है भारतिय संबंधान द्वारा मान्यता प्राप्त राजभाशाओ को किस अनुसुची में समलित किया गया जिसका right answer है संबंधान की आठवी अनुसुची अगला question है हाल ही में भारत सरकार ने निती आयोग को लागू किया इसे किस समयधानिक निकाय के बदले प्रतिस्प इस्थापित किया गया है जिसका right answer है योजना आयोग next question है निमनलिखित में से किन वर्सों के दोरान राजियू गांदी खेल रत्न पुरशकार नहीं दिया गया था जिसका right answer है वर्स दोहजार आठ और दोहजार चोदा के दोरान अगला question है निमन में से कौन सा ब्रेकजित वोट का वर्डन करता है जिसका right answer है यूनाइटेट किंडम यूके के यूरोपिया संग से बाहर होने के लिए वोट अगला question है निमन में से किस राज्य को विशीस राज्य प्राप्त नहीं है जिसका right answer है आंध प्रदेश अगला question है बॉम्बे टॉकिस की इस थापना किसने की थी जिसका right answer है देविकार रानी next question है खेल कुद के लिए 2016 का द्रोडाचारी पुरस्कार किसे मिला था जिसका right answer है नागापुरी रामेश अगला question है दोजार पंद्रह में आरंब की गई खोया पाया विवशाइट का मुख्य उद्देश क्या है जिसका right answer है गुम हो गए बच्चों को बचाना अगला question असोक चक्र पाने वाली पहली महिला कौन थी जिसका right answer है नीरजा फन नोट अगला question है भारतिय समिधान में शंसोधन की प्रक्रिया निम्न में से किस देश से प्रेरित थी जिसका right answer है शंविधान संसोधन प्रक्रिया दक्षिड अफ्रिका के शंविधान संसोधन प्रक्रिया से प्रेरित थी अगला question है सूचना का अधिकार अधिनियम किस साल लागो किया गया था जिसका राइट अंसर है सन दोहजार पांच अगला कुश्चिन है छुलाई 2015 में केंद्रिया मंत्री मंडल ने भारत और कनाड़ा के बीच किस छेत्र में समझोता ग्यादपन म्यूप पर हुए हस्ताक्चर को अनुमोदित हिया था जिसका राइट अंसर है नागरिक वीमनन अगला कुश्चिन है सूटर विजय कुमार को पदमसी पुरसकार किस साल दिया गया था जिसका राइट अंसर है वर्स 2013 अगला कुश्चिन है किस देश ने पहला उपग्रा छोड़ा जिसमें अगला कुश्चिन है आश्मोच्म द्वारा किस बैंक को दोजार सोला के सरवत्तम MSME बैंक पुरसकार मिली जिसका राइट अंसर है कार्पोरेशन बैंक अगला कुश्चिन है निमनलखित में से महराष्ट राज्य के बागबानी दूद के रूप में किसे नियुक्त किया गया था जिसका राइट अंसर है अमताव बच्चन अगला कुश्चिन भारत की यूजना आयोग पुर्व के बारे में निमनलखित में से क्या सही है जिसका राइट अंसर है यह एक वैधानिक सौंस था है अगला कुश्चिन है भारत में पहला हवाई अड़ा कहां बनाया था जिसका राइट अंसर है मुंबई में अगला कुश्चिन है सबसे सुद्ध पियजल मिलने के लिए 2016 में मिसन भागिरती किस राज्जी में शुरू हुआ था जिसका राइट अंसर है तिलंग आना अगला कुश्चिन है हाल ही में खोजी गई आकास गंगा को बैग्यानिकों ने 2015 में कौन से फुटबॉल खिलाड़ी का नाम दिया जिसका राइट अंसर है क्रिस्टियानो डोनाल्ड अगला कुश्चिन है वाड्सेक बाद वाड्सेक डैम कहां इस्थित है जिसका राइट अंसर है पाकिस्तान में अगला कुश्चिन है सत्य जीतरे कौन से छेते से सगलग्म थे जिसका राइट अंसर है चित्रपट निर्देशक निष्ट कुश्चिन है भारतिय संसत की उपरी सदन का नाम क्या है जिसका राइट अंसर है राज्य सभा अगला कुश्चिन है भारत में कौन से पंचवर्सिय यूजना की दोरान हरित क्रांती की सुरुवात की गई थी जिसका राइट अंसर है चौथी पंचवर्सिय यूजना नेस्ट कुश्चिन है एसिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है जिसका राइट अंसर है यांग तिक्यांग नदी अगला कुश्चिन है निमनलखित में से कौन भारत के मुख्य वीधिक अधिकारी है Chief of Officer जिसका राइट अंसर है महानियवादी Attorney General अगला Question है संस्कृति में सामाजिक संग्रहता सुनिस्चित करना के लिए रैमन मैक्सिस पुरसकार 2016 किसने जीता जिसका राइट अंसर है टी एम कृष्णा भारत से नेश्ट कृष्चिन है विजियन, कुट्टी, शंकर और लक्षमर के क्या समानता है जिसका राइट अंसर है व्यंग चित्रन रेखांग अगला कृष्चिन है 2015 में किस राजिक ने प्राणधारा नामक बोतल बंद पिय जल योजना सुरू किया जो अन्य बोतल बंद जलों से सस्ता था जिसका राइट अंसर है पस्चिम बंगाल अगला कृष्चिन है अगला कृष्चिन है भारत में निमलखित मेशिक का राइट अंसर है कौन सा पहला राज भांसा के आधार पर बनाया गया था जिसका राइट अंसर है आंध प्रदेश दोस्तो यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तो अपने शुजाओ अपने विचार हमें कमेंट में लिखें और दोस्तो साथ ही आपको इस वीडियो की पीडियास चाहिए तो दोस्तो कमेंट बॉक्स में वाट्स अप नमबर सेंड करें और हमारे चैनल इलेक्ट्रीशन एजुगेशन को सस्क्राइब करें तथा बेल आइकन को भी दबाएं तो मिलते हैं दोस्तो अगले वीडियो में इसी तरीके से एक नए पेपर के साथ थैंक्यू दोस्तो